Hello everyone, the online Guru में मैं Sunil Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का सेशन बेहद ही खास है क्योंकि rajasthan budget जो है 2022-23 के लिए आज आप सभी के सामने प्रस्तुत हो चुका है। अब यूं तो बजट के अलग-अलग पक्ष अपने-अपने अकॉर्डिंग अलग-अलग मायने निकालते हैं, लेकिन जितने भी कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए बजट में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो इम्पोर्टेंट फैक्टर हैं जिन पे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, उन सभी पॉइंट, उन सभी फैक्टर्स को मैं आप सभी के सामने प्रेजेंट करूंगा। चूंकि बजट आप जानते हैं बहुत लंबा चौड़ा होता है, तो उसे हम लोग यहाँ पे दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और इन दो पार्ट्स में सबसे पहले तो हम बजट का संपूर्ण विश्लेषण करेंगे। उसके बाद आपके लिए मैं दो पार्ट्स में इस पे बेस्ड MCQ यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी प्रेजेंट करूंगा, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो इस सेशन को देखने के बाद जब आप उन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आप अपने आप को इजीली एग्जाम लाइक प्रिपरेशन दे पाएंगे। ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशंस आप लोगों के लिए रेगुलर बेसिस पे मैं अपलोड करता हूं, तो अगर आप भी उन्हें रेगुलरली देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अगर ये सेशन पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो आज का सेशन स्टार्ट करूं उससे पहले आप सभी को इंट्रोड्यूस करवाना चाहूंगा Unacademy से। Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। इसकी मदद से आप राजस्थान के एग्जाम इजीली क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे दिए गए लिंक से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। आप यहाँ पे लॉगिन या साइन अप कर सकते हैं। अपना गोल सिलेक्ट कीजिए, लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए और रेफरल कोड को एंटर कीजिए। आप फ्री क्लासेस वहां पे ले पाएंगे। Unacademy आपके लिए लेकर आया है एक स्कॉलरशिप free test series जो कि एवरी संडे 10 AM पे ऑर्गेनाइज किया जाता है। अगर आप लोग RAS के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस टेस्ट सीरीज में अगर आप रैंक लेकर आते हैं तो आपके लिए अट्रैक्टिव रिवॉर्ड भी यहाँ पे रखे जाएंगे। अगर आप RAS प्रीलिम्स 2022 के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कंप्लीट कोर्स भी यहाँ पे 6 मंथ का अवेलेबल है। इसी के साथ अगर आप RPSC ग्रेड 1 या ग्रेड 2 के लिए प्रिपरेशन करते हैं तो 442 और 338 रुपीज मात्र आपके लिए क्लासेस उपलब्ध है। ग्रेड 1 के लिए जो कि आपका पेपर 1 होता है, ग्रेड 2 के लिए जो पेपर 1 होता है, उन सभी के लिए प्लस टेस्ट सीरीज भी यहाँ पे उपलब्ध है, जिनको अवेल करके आप यहाँ पे बेनिफिट ले सकते हैं।
इसी के साथ अगर आप ग्रेड वन टीचर की प्रिपरेशन करते हैं और सिक्स मंथ का subscription लेते हैं, हमारे कोड को एंटर करने पे आपकी जो फीस है वो यहाँ पे टेन परसेंट आपको discount में मिलेगी। इसी के साथ जो ग्रेड सेकंड टीचर एग्जाम के लिए आप लॉगिन करते हैं या ज्वाइन करते हैं Unacademy को, तो हमारे कोड को यूज़ करने पे आपको टेन परसेंट यहाँ पे discount मिलेगा। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो देखिए, अब आपके स्क्रीन पे यहाँ पे राजस्थान सरकार का जो बजट अभिभाषण था 2022-23 का, उसे आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। और पूरे बजट को, चूँकि आप जानते हैं 125 पेज के समथिंग है ये, इस पूरे बजट में से जो भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है मैंने ऑलरेडी हाईलाइट कर लिया है, तो हम केवल उन्हीं चीज़ों पे डिस्कशन करेंगे जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है और बाकी चीज़ों को यहाँ पे हम नेगलेक्ट कर देंगे। और अगर फिर भी आप पूरा बजट पढ़ना चाहें तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो देखिए, ये जो बजट अभिभाषण था 23 फरवरी 2022 के दिन प्रेजेंट किया गया। अब यहाँ पे सबसे पहला इम्पॉर्टेंट तो देखिए यहाँ पे क्या-क्या पेश किया जाएगा आज। तो एक तो 2021-22 का संशोधित अनुमान पेश किया जाएगा, जो कि पिछले साल का जो बजट देते हैं उसके बाद का एक्चुअल थिंग यहाँ पे देते हैं। और उसके बाद 2022-23 जो कि आगामी वर्ष होगा उसके लिए अनुमान प्रस्तुत किया जाएगा। दैट मीन्स लमसम हम लोग ये काम करने वाले हैं, उसकी यहाँ पे आपको डिटेल मिलेगी। तो सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट चीज़ें आपको हाईलाइट कर लेनी चाहिए कि राजस्थान का पहला जेंडर बेस्ड बजट कब आया, 2012-13 के अंदर आया। जेंडर बेस्ड बजट हम उसे कहते हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग-अलग मनी एलोकेशन आपको बताया जाता है। सेकंड थिंग, जो पहला पेपरलेस बजट था वो कब आया, 2021-22 के अंदर आया। और अब चूंकि पहला राजस्थान का कृषि बजट कब आया है, तो आप कहेंगे कि 2022-23 के सत्र में आया है। तो यहीं से तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, जेंडर बेस्ड बजट 12-13 में, पेपरलेस 21-22 में और कृषि बजट 22-23 के अंदर यहाँ पे पेश किया गया। हालांकि इन्होंने अपने बजट स्पीच की जो शुरुआत की थी बहुत ही शानदार कोटेशन के साथ की थी कि न पूछो मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है, न हारूंगा हौसला उम्र भर, ये मैंने किसी से नहीं खुद से वादा किया है। तो इस अच्छे खासे एक स्पीच के साथ इन्होंने स्टार्ट किया। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ों को देखते हैं। देखिए, शहरों में भी रोजगार सुनिश्चित करने के लिए इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना प्रेजेंट की जा रही है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाएगा। आप इसको जैसे महात्मा गांधी नरेगा योजना समझते हैं, लगभग उसी टाइप से इसे समझ सकते हैं।
इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के अंदर कितने दिन का रोजगार दिया जाएगा? तो देखो यहाँ पे शहरी क्षेत्र के अंदर 100 दिवस का रोजगार आपको दिया जाएगा। अब गवर्नमेंट का 800 करोड़ रुपए का यहाँ पे व्यय बताया जा रहा है। इसी टाइप में आप सभी जानते हैं कि जो महात्मा गांधी नरेगा योजना है उसमें पहले कितने दिन दिए जाते थे? 100 दिवस दिए जाते थे। अब उसे कितने कर दिए जा रहे हैं? 125 दिवस कर दिए जा रहे हैं। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा कि मनरेगा के अंदर कितने दिन, 100 की जगह अब 25 हो चुके हैं, जबकि जो शहरी क्षेत्र है वहाँ पे इंदिरा गांधी रोजगार गारंटी योजना शुरू की जाएगी और उसमें अब 100 दिन का रोजगार आपको दिया जाएगा। चूँकि यहाँ पे बिजली को लेकर भी घोषणा की गई है कि बिल में इतने यूनिट फ्री होंगे, लेकिन एग्जाम में आपसे कोई भी ये टॉपिक या फैक्ट नहीं पूछता है। अब इम्पॉर्टेंट, जैसा कि चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना पहले भी आप लोग देख चुके हैं, आपके एग्जाम का हिस्सा रहा था। यहाँ पे 5 लाख रुपए का चिकित्सा बीमा दिया जाता था, लेकिन अब इसकी राशि क्या कर दी गई है, 10 लाख रुपए की घोषणा कर दी गई है। और इसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड की गई है, तो कॉक्लियर इम्प्लांट, बोन मैरो का ट्रांसप्लांट जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, इसी के साथ साथ आप बोल सकते हैं ऑर्गन ट्रांसप्लांट हो, ब्लड या प्लेटलेट या प्लाज्मा का ट्रांसफ्यूजन आपको करवाना हो, आपको बोन रिलेटेड कैंसर हो, ये सारे इलाज चिकित्सा सुविधा इसमें उपलब्ध करवाए जाएंगे। तो इम्पॉर्टेंट क्या है, पहले कितना था 5 लाख, अब बढ़ा के कितना कर दिया गया है, 10 लाख रुपए इसे कर दिया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखिएगा, 2 अक्टूबर 2011 को गहलोत जी ने मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना शुरू की थी। अब क्या किया, उसके बाद 2013 में इन्होंने निःशुल्क जांच योजना शुरू किया। तो ये इन्होंने अपनी पहले की जो चीज़ें थी उनको गिनाई। अब यहाँ पे इसी श्रेणी में एक और कदम आगे बढ़ाते हुए जितने भी राजकीय चिकित्सा संस्थान होंगे, यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल होंगे, वहाँ पे आउटडोर हो चाहे इंडोर हो, वो सब क्या हो जाएगा, फ्री कैशलेस सुविधा यहाँ पे दी जाएगी। तो हेल्थ फैसिलिटी के लिए 2011 में क्या लेकर आए थे, निःशुल्क दवा योजना। 2013 में क्या लेकर आए थे, निःशुल्क जांच योजना। और 2021 में क्या लेकर आए हैं, तो भैया इंडोर या आउटडोर निःशुल्क जांच आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और आगे बढ़ते हैं इसी टाइप से जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है एग्जाम लाइक, देखो अब छोटे मोटे नाले बनवाना या डैम बनवाना, उन चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कवर नहीं करेंगे, केवल वही चीज़ें जो एग्ज़ाम में इम्पॉर्टेंट है उसको हम लोग कवर करेंगे। और आपका टाइम कम लगे इसलिए मैंने ऑलरेडी हाईलाइट कर लिया है।
अब देखिए रोड सेफ्टी एक्ट जो है वो यहाँ पे लाया जाएगा। इसी के through Rajasthan public transport authority बनाई जाएगी। कहाँ पे? जयपुर के अंदर स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट खोला जाएगा। जैसा कि आपने देखा था फिनटेक इंस्टीट्यूट के बारे में पहले बजट में हमने पढ़ा था और वही चीज़ आपके RAS तक के एग्जाम में आ चुकी थी। तो अब नई अथॉरिटी क्या है? स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट कहाँ खोला जाएगा? जयपुर के अंदर खोला जाएगा। नेक्स्ट थिंग, शाहजहांपुर से लेकर अजमेर तक जो कि एन एच फोर्टी एट और N H double four eight आता है, बर बिलाड़ा जोधपुर जो एन एच ट्वेंटी फाइव पे आता है, सीकर से लेकर बीकानेर एन एच इलेवन और फिफ्टी टू पे आता है, इन पे पायलट प्रोजेक्ट के तहत दुर्घटना रहित सड़क के रूप में इनको विकसित किया जाएगा। तो ये कौन-कौन से नेशनल हाईवे होंगे जहां पे दुर्घटना रहित सड़क विकसित किए जा रहे हैं, तो वो ये तीन पर्टिकुलर जो रूट है वो आपके सामने हो जाएगा। इसी टाइप से और इम्पॉर्टेंट फैक्टर में आगे चलते हैं तो एजुकेशन हब, जैसा कि पिछले बजट में भी आपको चर्चा में था कि एजुकेशन हब खोले जाएंगे, तो जयपुर के जवाहरलाल नेहरू मार्ग पे जितने भी संस्थान होंगे उनका एजुकेशन हब के रूप में विकास किया जाएगा। अब ये शिक्षण संस्थान कौन-कौन से हैं? Mahatma Gandhi institute of governance and social science, Raja Ramdev Poddar residential school of excellence, Radha Krishna library एवं कोचिंग सेंटर, इन सभी का इसके थ्रू विकास किया जाना है। इसी में आगे बढ़ें तो अनुप्रीति कोचिंग योजना आप सभी जानते हैं, जहां पे आपकी एजुकेशनल फीस जो है वो गवर्नमेंट पे कर रही थी। अब इस वर्ष सात हज़ार से अधिक छात्रों ने लाभ लिया है, लेकिन अब इसे बढ़ा के कितना कर दिया गया, पंद्रह हज़ार विद्यार्थी कर दिए गए हैं। तो अब अनुप्रति कोचिंग योजना में कितने लोग फ़ायदा ले पाएंगे, तो पंद्रह हज़ार विद्यार्थी जो हैं इस स्कीम का फ़ायदा ले पाएंगे। इसी के साथ सावित्रीबाई फूले वाचनालय यानी कि लाइब्रेरी जो है वो यहाँ पे ओपन किए जाएंगे और इन लाइब्रेरी के अंदर आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलने वाली है। आगे बढ़ेंगे इम्पॉर्टेंट फैक्टर की तरफ, तो जो पैरा एथलीट होते हैं, देखो एक तो आपने देखा था एथलीट और एक था पैरा एथलीट। पैरा एथलीट जिनको आप दिव्यांग श्रेणी में मानते हैं, उन खिलाड़ियों के प्रशिक्षण के लिए कहाँ पे, जोधपुर के अंदर, नोट कीजिएगा प्लीज़, जोधपुर के अंदर आवासीय पैरा खेल अकादमी जो है वो खोला जाएगा। ठीक है, आवासीय पैरा खेल अकादमी कहाँ, जोधपुर के अंदर खोला जाएगा। जोधपुर में ही शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का विस्तार किया जाएगा और राजस्थान स्टेट स्पोर्ट इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ की जाएगी, जोधपुर के अंदर की जाएगी। तो जैसे प्रीवियस बजट में जयपुर में आपको देखने को मिल रहे थे ऐसे संस्थान, अब आपको यहाँ पे जोधपुर में देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताई जा रही है कि ऐसे युवक युवती जो दिल्ली में कोचिंग के लिए जाते हैं, करियर काउंसलिंग वगैरह के लिए जाते हैं, उनको फैसिलिटी देने के लिए उदयपुर हाउस जो है वो रहने की व्यवस्था करवाता था। अब उसी को क्या किया जा रहा है, 250 कमरे और बनवाए जाएंगे Nehru youth transit hostel and facilitation centre के रूप में। अगली चीज़ क्या है, सर्विस सेक्टर, एमएसएमई यानी कि माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस और जितने भी स्टार्टअप हैं उनको सस्ते दरों पे क्या उपलब्ध करवाया जाएगा, प्लग एंड प्ले फैसिलिटी उपलब्ध करवाया जाएगा जयपुर, जोधपुर, कोटा के अंदर। राजीव गांधी नॉलेज सर्विस और इनोवेशन हब बनाए जाएंगे, वो आपको यहाँ पे याद रखना है। और इनमें वुमेन्स को सुविधा दी जाएगी और उसके लिए डब्ल्यू हब का इन्होंने नाम लिया है। ऐसी महिलाएं जो वर्क फ्रॉम होम करती हैं उन लोगों को भी यहाँ पे क्या किया जाएगा, सहायता दी जाएगी, ठीक है। और इसके तहत कितने 20,000 महिलाओं को सहायता दी जाएगी, अराउंड 100 करोड़ रुपए इस पे व्यय किए जाएंगे। अब बात आती है रीट एग्जामिनेशन की, जो कि आपको पता है कैंसिल आउट करनी पड़ी थी। इससे रिलेटेड अन्य भर्तियों के लिए द्विस्तरीय यानी कि पात्रता और चयन दोनों के ऊपर प्रस्तावित है, ठीक है। तो अभी डिसीजन इन्होंने नहीं दिया है, लेकिन एक पात्रता और एक चयन दो परीक्षाओं के आयोजन से रिलेटेड स्टेटमेंट यहाँ पे बीच में लेकर आ चुके हैं। और ऐसा कहा भी जा रहा है कि रीट जो रद्द हुई थी अब जुलाई 2022 में आयोजित की जाएगी और भविष्य में ऐसे काम ना हो तो एसओजी के ही अंदर एक एंटी चीटिंग सेल का गठन किया जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ 1 लाख अतिरिक्त पदों पर भर्ती की जाएगी भैया। तो इस टाइप के चुनावी सेंटेंस आपको हमेशा देखने को मिलते हैं, लेकिन कई भर्तियां ऐसे ही रद्द हो जाती है और जो कोर्ट केस वगैरह में चली जाती है तो वो एक बार अगर जल्दी से शॉर्ट कर सके तो ज़्यादा बेहतर होगा। राजस्थान में उद्योगों में बढ़ावा देने के लिए इन्वेस्ट राजस्थान 2022 कार्यक्रम जो है वो चलाया जाएगा ताकि राजस्थान में ज़्यादा क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट मिल सके। इसी के साथ साथ जो पचपदरा बाड़मेर के क्षेत्र है वहाँ पे पेट्रोकेमिकल, पेट्रोलियम केमिकल और पेट्रोकेमिकल इन्वेस्टमेंट रीजन के रूप में उसको विकसित किया जाएगा ताकि जो पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड चीज़ें हैं उन पे ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आपको देखने को मिले। सेम एज राजस्थान औद्योगिक सुरक्षा बल RISF का गठन किया जाएगा जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के CISF को देखते हुए होंगे। यहाँ पे लगभग 2000 सुरक्षाकर्मी की भर्ती की जाएगी। नेक्स्ट देखें राजस्थान स्टेट में एससी और एसटी के डेवलपमेंट फंड, चाहे वो प्लानिंग पे हो, एलोकेशन, यूटिलाइजेशन और फाइनेंशियल रिसोर्स के ऊपर हो, इनके ऊपर 100-100 करोड़ रुपए जो खर्च किए जाते थे वो पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और खर्च किस प्रकार से किए जाएंगे, तो 200 करोड़ रुपए तो रोजगार के लिए एवं कृषि के लिए, 150 करोड़ आपके शिक्षा और सामाजिक सुरक्षा के लिए और 150 करोड़ रुपए आधारभूत संरचना का विकास करने के लिए। इसी के साथ ईडब्ल्यूएस कोष भी बनाया जाएगा और ईडब्ल्यूएस कोष की राशि 100 करोड़ रुपए यहाँ पे रखी गई है ताकि ईडब्ल्यूएस का भी यहाँ पे भला किया जा सके। जो दिव्यांग स्कूटी योजना है उसके तहत 5000 स्कूटी जो है वो वितरित की जाएगी। पहले कितनी थी, 2000 स्कूटी थी, तो 2 से कितनी कर दी गई, 5000 कर दी गई। ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कालीबाई भील और देवनारायण योजना के अंदर जो छात्राओं को स्कूटी दी जाती थी वो 13,000 से बढ़कर 20,000 यहाँ पे कर दी गई है। तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भला हो सकेगा। बाबा आमटे दिव्यांग विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। कहाँ पे की जाएगी, तो जामडोली जयपुर के अंदर की जाएगी। ये जो विश्वविद्यालय होगा, चूँकि नाम से ही आप तो देख पा रहे हैं दिव्यांगों से रिलेटेड होगा। इसी के साथ जो नेत्रहीन विकास संस्थान है जोधपुर को कॉलेज के रूप में विकसित किया जाएगा ताकि जो नेत्रहीन व्यक्ति है वो वहाँ पे अपनी शिक्षा उपलब्ध कर सके, तो उनको भी एजुकेशन फैसिलिटी दी जाएगी। इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना, जो कि हम पहले एक वीडियो के अंदर कवर कर चुके हैं, इसके अंतर्गत दूसरी संतान के जन्म पर जो 6000 रुपए की सहायता दी जाती थी, ये पहले कहाँ कहाँ था, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, उदयपुर, डूंगरपुर और बारां जिले में था। अब इसे क्या कर दिया गया है, इसे योजना का दायरा बढ़ाते हुए पूरे प्रदेश में लागू कर दिया गया है। That means पूरे राजस्थान में इसको एप्लीकेबल कर दिया गया है। पालनहार योजना, जो कि 0 से 6 वर्ष के अनाथ बच्चों को मिलने वाली सहायता राशि पहले 500 रुपये थी, अब बढ़ाकर 1500 यानी कि 1500 रुपये कर दिए गए। 6 से 8 आयु वर्ग के अनाथ बच्चों हेतु जो 1000 रुपये थे उसे बढ़ाकर 2500 रुपये प्रति माह किए जा चुके हैं। इसी के साथ और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो इम्पोर्टेंट फैक्ट आपके एग्जाम में आ सकता है। तो देखिए यहाँ पे ये बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटे-मोटे कार्यक्रम जो किए जा रहे हैं उन सभी पे कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता, जो बड़े ड्रास्टिक चेंज है उन पे क्वेश्चन बनेंगे। अब देखिए एक तो है डांग क्षेत्र विकास बोर्ड, एक है मेवात क्षेत्र विकास बोर्ड और एक है मगरा क्षेत्र विकास बोर्ड। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि जैसे मेवात क्या है, अलवर भरतपुर का रीजन है, वैसे ही डांग और मगरा क्षेत्र क्या है, आप नीचे कमेंट करके बताएं।
इन सभी के विकास के लिए जो है राशि वो 10-10 करोड़ रुपए दी जाती थी, बढ़ाकर अब कितनी कर दी गई है, 25-25 करोड़ रुपए कर दी गई है। और मुख्यमंत्री क्षेत्रीय ग्रामीण विकास योजना का भी लाभ यहाँ पे दिया जाएगा। सुनियोजित विकास के लिए यहाँ पे उदयपुर और कोटा में विकास प्राधिकरण का गठन किया जाएगा। तो दो नए विकास प्राधिकरण कहाँ खोले जाएंगे, उदयपुर और कोटा के अंदर खोल दिए जाएंगे। Next thing, Rajasthan smart city योजना लागू की जाएगी। भैया केंद्र सरकार ने जो स्मार्ट सिटी थी राजस्थान में चार शहरी क्षेत्र को चुना था, जयपुर, अजमेर, कोटा और उदयपुर। अब इसी तहत ये क्या कर रहे हैं, जो शेष बचे हुए संभाग मुख्यालय हैं जैसे कि जोधपुर, बीकानेर, भरतपुर, अलवर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ के एरिया को भी क्या करेंगे, राजस्थान स्मार्ट सिटी योजना में एप्लीकेबल करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा और इस पे क्वेश्चन बनने के आसार बिल्कुल रहेंगे। जैसा आपने पहले देखा कि जयपुर मेट्रो का जो फेज़ वन ए और वन बी था उस पे एग्जाम में क्वेश्चन आए थे, तो अब इसको और आगे बढ़ाया जा चुका है। विस्तार करते हुए बड़ी चौपड़ से दिल्ली आगरा हाईवे से लेकर ट्रांसपोर्ट नगर तक वन सी होगा। मानसरोवर से 200 फीट बाईपास अजमेर रोड तक कौन सा होगा, वन डी होगा। तो ये वन सी और वन डी इम्पॉर्टेंट है, किस किस क्षेत्र में बनाए जाएंगे वो आपको यहाँ पे याद होना चाहिए। इस पे क्वेश्चन बनेंगे और पहले वन ए और वन बी पे भी क्वेश्चन बने हुए हैं, तो हम केवल उन्हीं चीज़ों को देख रहे हैं जो क्वेश्चंस बनाने की पोटेंशियल रखते हैं। छाबड़ा तापीय विद्युत गृह सुपर क्रिटिकल की श्रेणी में आता है। यहाँ पे 660 से 660 मेगावाट की दो इकाइयों को स्थापित किया जाएगा। इसी टाइप से काली सिंध झालावाड़ तापीय परियोजना 800 मेगावाट की तीसरी इकाई यहाँ पे शुरू की जाएगी। और इसी के साथ जैसा कि आप देख रहे थे कि राजस्थान में जो कोयले की या बिजली की कमी थी उसको कहीं ना कहीं पूरा किया जाएगा। विश्व वानिकी उद्यान कहाँ पे है, झालाना डूंगरी जयपुर में है। उसी के तर्ज पे जोधपुर, बीकानेर, कोटा, उदयपुर, भरतपुर और अजमेर में 30 करोड़ रुपए की लागत से बॉटनिकल गार्डन स्थापित किए जाएंगे। तो बॉटनिकल गार्डन कहाँ कहाँ स्थापित किए जाएंगे ये क्वेश्चन हो सकता है। रामसर साइट आप जानते हैं 1971 में एक एग्रीमेंट हुआ था ईरान के रामसर में, जो आर्द्र भूमि है उनके संरक्षण से रिलेटेड। तो सांभर झील राजस्थान में एक रामसर साइट के रूप में जाना जाता है और केवलादेव घाना पक्षी विहार वो भी एक रामसर साइट के रूप में जाना जाता है। तो उनमें से जो सांभर झील वाला एरिया है उसके इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट, डेवलपमेंट और कंजर्वेशन के लिए क्या किया जाएगा, सांभर लेक मैनेजमेंट प्रोजेक्ट आरंभ किया जाएगा।
साथ ही साथ आमजन संस्था या कॉरपोरेट को जो जूलॉजिकल पार्क है उनके वन्य जीवों को गोद लेने के लिए कैप्टिव एनिमल स्पॉन्सरशिप स्कीम जो है वो यहाँ पे स्टार्ट की जाएगी। ई वेस्ट जो कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है उसके डिस्पोजल की पॉलिसी लाई जाएगी और उसका रिसाइकलिंग पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? जयपुर में स्थापित किया जाएगा। पर्यटन के विकास के लिए कितनी राशि? 500 करोड़ रुपए की राशि पर्यटन विकास कोष में पहले रखी गई थी, उसे बढ़ाकर अब कितनी कर दी गई? 1000 करोड़ रुपए कर दी गई है। और ये जो राशि होगी 400 करोड़ रुपए तो ब्रांडिंग पे और 600 करोड़ रुपए आधारभूत संरचना के डेवलपमेंट पे खर्च किए जाएंगे। अब आता है वागड़ टूरिस्ट सर्किट, जो कि नया टूरिस्ट सर्किट डेवलप किया जा रहा है। ये डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ाएगा और इनमें मानगढ़ धाम हुआ, देवसोमनाथ हुआ, बैनेश्वर, गलियाकोट, अर्थुना, त्रिपुरा सुंदरी, कडाना, माही बजाज सागर, कागदी पिकअप, घोटिया अंबा जैसे पर्यटक स्थल इसमें इंक्लूड किए जाएंगे और ये तो एग्जाम में आएगा ही। अब 108 पे एम्बुलेंस सर्विस आप जानते ही हैं, उसी टाइप से 100 या 112 पे 500 अतिरिक्त जो है पुलिस मोबाइल यूनिट स्थापित किए जाएंगे, जिससे आपको इजीली कम्युनिकेट कर पाओगे। आजकल डिजिटल के टाइम पीरियड पे जो साइबर क्राइम आपको देखने को मिलता है उसे रोकने के लिए साइबर पुलिस स्टेशन की स्थापना के रिलेटेड यहाँ पे घोषणा की गई है। अब कब और कहाँ की जाएगी वो आगे पता चलेगा। कुछ नए न्यायालय खोले जाएंगे, इनमें से इम्पॉर्टेंट क्या होगा, विशेष न्यायालय जो कि पॉस्को एक्ट से रिलेटेड होता है। पॉस्को एक्ट से रिलेटेड जो विशेष न्यायालय है कहाँ पे, चित्तौड़गढ़, मेड़ता एवं सीकर के अंदर खोले जाएंगे। ठीक है, सेम एज पारिवारिक न्यायालय भीलवाड़ा, श्रीगंगानगर और उदयपुर के अंदर खोले जाएंगे। अब यहाँ पे देखिएगा मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना आपके सामने लेकर आ रहे हैं, जिसके थ्रू 2500 करोड़ रुपए का वार्षिक यहाँ पे व्यय किया जाएगा और ये योजना केवल और केवल सरकार की कल्याणकारी योजनाओं को आप तक पहुंचाने में, आप तक डिटेल्स देने के लिए किया जाएगा। इसके तहत जितनी भी चिरंजीवी परिवारों की महिला मुखियाएं हैं उनको 3 वर्ष की इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ स्मार्टफोन गवर्नमेंट उपलब्ध करवाएगी। 2009-10 के अंदर एक एकीकृत सेल सेंटर स्थापित किया गया था। अब आप सीएम हेल्पलाइन 181 का यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। ई रूपी, जैसा कि आपने आ, हमारे करंट अफेयर्स में सुना होगा कि केंद्र सरकार के द्वारा एक वाउचर इनेबल्ड सिस्टम स्टार्ट किया जा रहा है। इस वाउचर इनेबल्ड सिस्टम से लाभार्थियों को लाभ दिए जाते हैं, तो अब राजस्थान गवर्नमेंट भी इसका यहाँ पे यूज़ करेगी। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर भी काम किया जाएगा। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इंटरनेट से रिलेटेड है। अब यहाँ पे जो प्रदेशवासियों के प्रति जवाबदेही या अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी है उसके लिए डिजिटल वेरिफिकेशन पे काम किया जाएगा। तो काम डिजिटली हो जाए तो राजस्थान गारंटीड सर्विस डिलीवरी अकाउंटेबिलिटी एक्ट लाया जाना प्रस्तावित है। ठीक है, आया नहीं है, लेकर आया जाएगा और जब लाया जाएगा इसके डिटेल्स हम लोग यहाँ पे देखेंगे। जो सैनिक है या फिर भूतपूर्व सैनिक या शहीद सैनिक हैं, उनकी विधवाओं और परिवारों को एक ही स्थान पर सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए जयपुर के अंदर सैनिक कल्याण भवन का निर्माण किया जाएगा। सैनिक कल्याण भवन का निर्माण कहाँ? जयपुर के अंदर किया जाएगा। अब जैसा कि आपको पता है 1 जनवरी 2004 के बाद जो भी व्यक्ति नियुक्त होता था उनको किसी भी प्रकार का पेंशन नहीं दिया जाता था, तो वो जो स्कीम थी उसे पूर्व पेंशन योजना लागू कर दी जा रही है, तो उन लोगों को पेंशन का भी बेनिफिट दिया जाएगा, जो अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट होने वाली है। राजस्थान पे contractual hiring to civil post rule 2022 लागू किए जाएंगे। इसके तहत जो संविदा कर्मी वगैरह हैं उनको लाभ दिया जाएगा और उनके जो मानदेय हैं वो 20% बढ़ाए जाएंगे 1 अप्रैल 2022 से। ठीक है, तो इन लोगों की सैलरी यहाँ पे इंक्रीमेंट कर दी जाएगी, इनको सैलरी का बेनिफिट मिलेगा। तो देखो लगभग हमने इस सेशन के बजट के आधे पार्ट को कंप्लीट कर लिया है। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग यहाँ पे कृषि बजट को स्टार्ट करेंगे और इसी के साथ साथ जो राजस्व प्राप्ति और व्यय थे, राजकोषीय घाटा वगैरह थे, टैक्स रिलेटेड जो प्रपोजल थे, उसको हम अगले सेशन में यानी कि पार्ट टू में कवर करने वाले हैं। तो आई होप आपको ये पार्ट वन ईजिली समझ में आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी के साथ आगे कल आप लोगों के लिए हम अपलोड करेंगे इसी बजट पे based MCQ session, multiple choice question. ठीक है, उन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को भी आप सॉल्व कीजिएगा, तो एग्जाम के लिए बजट का जो सेशन है उससे कुछ भी बाहर नहीं जाएगा। तो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे ही सेशन देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।